राधे राधे दोस्तों दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, मनुष्य के जीवन में दुख और सुख आता जाता रहता है। मनुष्य के जीवन में ग्रहों की चाल के अनुसार सुखों की प्राप्ति होती है, वहीं कई प्रकार के संकटों और कई प्रकार की समस्याओं का सामना भी मनुष्य के जीवन में करना पड़ता है। ऐसे में जब मनुष्य की चांदी ही चांदी होनी होती है तो भगवान उसे कोई न कोई संकेत जरूर देते हैं। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि अब भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपके जीवन में बहुत बड़ा चमत्कार होने वाला है। भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपके जीवन की समस्त प्रकार की समस्याओं से आपको छुटकारा मिलने वाला है। मित्रों, आपको बताएंगे आपका करियर कैसा रहेगा, व्यापार कैसा रहेगा, व्यवसाय कैसा रहेगा, लव लाइफ, स्वास्थ्य और दैनिक दिनचर्या कैसी रहेगी, आपको किस प्रकार से बड़ी खुशखबरी मिल सकती हैं, किस प्रकार से धन दौलत में बढ़ोतरी हो सकती है, कार्य व्यवसाय व्यापार में आपका पदोन्नति किस प्रकार से हो सकता है। मित्रों, प्रभु जी की कृपा से आपके जीवन में इस समय ग्रहों का शुभ फलों की प्राप्ति होने का समय आ चुका है। ऐसे में ग्रह जब शुभ फलों की प्राप्ति करवाते हैं तो आपको किसी न किसी प्रकार से शुभ समाचारों की प्राप्ति होती है। ऐसे में आपको बताना चाहेंगे कि आपका कैसा रहने वाला है आज का दिन। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। मित्रों, आपके लिए आज का दिन बहुत ही शुभ और अच्छा रहने वाला है। व्यवसाय में नए उत्तरदायित्व मिल सकते हैं। व्यापारियों को व्यापार व्यवसाय में पदोन्नति मिल सकती है। परिवार का सहयोग मिलेगा। सभी लोगों के साथ बैठकर बातचीत करते हुए नजर आने वाले हैं। आपको अपनी बातों को रखते समय वाणी पर मधुरता बनाए रखने की जरूरत होगी। कारोबार के क्षेत्र में वृद्धि होगी और आप किसी नए कार्य को करने का योजना बना सकते हैं। मित्रों, धन की देवी माता लक्ष्मी जी आप लोगों पर काफ़ी मेहरबान होंगी। धन की देवी माता लक्ष्मी जी की कृपा से कार्यक्षेत्र में आपके सभी बिगड़े कार्य बनेंगे, धन के क्षेत्र में बढ़ोतरी होंगी और आपके साझेदारी भी आपका सहयोग मिलने वाला है। नौकरी कर रहे जातकों को नौकरी में दिए गए कार्य को समय से पूरा करने का मौका भी मिलेगा। अगर आप नौकरी पेशे वाले हैं तो आपके सैलरी में बढ़ोतरी हो सकती है, पद में पदोन्नति हो सकता है। कार्यक्षेत्र में आपकी सफलता से आपके प्रति लोगों की ईर्ष्या भावना हो सकती है। जो दुश्मन सोए हुए थे उन दुश्मनों को जागने का मौका मिल सकता है क्योंकि आपकी पदोन्नति हो रही है, इसलिए आप दुश्मनों से सावधान रहें।
आपकी मीठी वाणी बोलने के कारण, आप मधुर चाल की वजह से और ग्रहों में होने वाले परिवर्तनों की वजह से आपके सभी कार्य सफल होंगे। आपको अपने माता-पिता का भरपूर सहयोग प्राप्त होने वाला है। आप अपने मन की बातों को किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति के साथ साझा कर सकते हैं। भाई बहनों का प्यार मिलेगा और मित्रों, आज के दिन विद्यार्थियों को कुछ विषयों में काफी जागरूकता मिल सकती है। कार्यक्षेत्र को लेकर भी आपके सभी कार्य सफल होंगे और कल का दिन भी आपके लिए मिला-जुला रहेगा। शादीशुदा लोगों के जीवन में काफी ज्यादा खुशियां दिखने वाली हैं और किसी अन्य व्यक्ति की दखल अंदाजी आपके जीवन साथी के साथ आपके कहा सुनी करा सकती हैं, इसलिए अफेयर या गलत संबंधों के चक्कर में आप न पड़े। जॉब के लिए प्रमोशन का समय उत्तम रहेगा। कुम्भ राशि के जातकों को बताना चाहेंगे कि आप लोगों के लिए आज का दिन काफी शुभ रहेगा। रुके हुए धन का आगमन हो सकता है, लेकिन आपको सेहत का ध्यान रखना होगा क्योंकि आपका सेहत आपके लिए थोड़ी सी मुश्किलें उत्पन्न कर सकता है। आपको बताना चाहेंगे कि जो लोग अविवाहित हैं, अविवाहितों को विवाह के बेहतरीन प्रस्ताव प्राप्त होने वाले हैं। विवाह करने के योग्य लड़के और लड़कियों को काफी सुंदर और मधुर कार्य करने का मौका मिलेगा। आपके रिश्तेदारों के साथ आपके चर्चे होंगे और आपके चर्चों की वजह से आपका विवाह तय होगा। घर से निकलते समय अगर आप घर से किसी महत्वपूर्ण कार्य को करने जा रहे हैं तो घर से निकलते समय वरिष्ठ सदस्यों का पैर छूकर आशीर्वाद ले लें तो आपके सभी कार्य पूरे होंगे। विद्यार्थी इधर-उधर ध्यान न देकर पढ़ाई के प्रति जागरूक बने रहें। घर में नए मेहमान का आगमन हो सकता है। मित्रों, अगर आपके घर में कोई पेट से है तो उनका अभी काफी ज्यादा अच्छा शुभ समाचारों की प्राप्ति होने वाली है। मित्रों, आप किसी नए कार्य को करने के लिए प्रोत्साहित होंगे, नए कार्य भी करेंगे और समाज की भलाई के लिए कार्य करने का मौका भी प्राप्त होने वाला है। नौकरी कर रहे लोगों को काफी बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति होगी। कार्यक्षेत्र में आपकी सफलताएं बेहतरीन रहेगी। लोग आपके साथ मिलना चाहेंगे, बातें करना चाहेंगे और आपकी तारीफें करेंगे। अगर आप सिंगल हैं तो आपके लिए खुशखबरी है क्योंकि आज आपको प्यार हो जाएगा। एक दिलचस्प व्यक्ति आपके जीवन में प्रवेश करेगा जो आपको व्यक्तिगत रूप से बदल देगा और आपका सुख में वृद्धि करवाएगा। आश्चर्यजनक रूप से आपका प्रेमी बनने वाला है। दोस्तों के साथ आप काफी ज्यादा करियर को लेकर सजग रहोगे। ऑफिस में सीनियर के साथ आपका लगन साल लगन कार्य करने की लगन आपके प्रदर्शन की नई उम्मीदें जगा सकता है। आपका प्रदर्शन किसी नए प्रोजेक्ट को बनाने में सफल हो सकता है। पैसे की कमी आज खल सकती है। मित्रों, सुबह सुबह कोई ऐसी बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति होगी जिनको सुनकर आप काफी प्रभावित होंगे। मिले जुले कार्य को करने से आपको प्रसन्नता की प्राप्ति होगी। आपके सभी बिगड़े कार्य भी बनने वाले हैं। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आज के दिन आप मिले जुले परिणामों की प्राप्ति करें और कोशिश करें सभी को जोड़े रखने की, जिसमें कि आप अवश्य कामयाब होंगे। आप दूसरों के साथ समझौता करने से बचें। अगर आप अविवाहित हैं तो आपको इस समय अपने करियर और अपने इज्जत को बचाने की विशेष ध्यान रखनी होगी, क्योंकि हल्का सा गलत कदम आपके जीवन में परेशानी को उत्पन्न कर सकता है। आपको किसी नए काम की शुरुआत करने का बेहतर मौका मिलेगा, क्योंकि उसमें आपको भाग्य का पूरा सहयोग मिलने वाला है। आप किसी नए वाहन की खरीदारी करने की इच्छा जता सकते हैं। आपका कोई पुराना लेन देन आपको लंबे समय से परेशान कर रहा था तो वो भी आपका दूर होगा। आपके रुके हुए पैसे मिलेंगे। मित्रों, करियर के क्षेत्र में आपको बड़ी सफलता की प्राप्ति होगी। जो लोग आपसे जलते हैं, जो लोग आपसे ईर्ष्या करते हैं, उन लोगों के जीवन में भी इस समय काफी बदलाव होगा और वे आपके प्रति सजग रहेंगे। आपका दिन आज उन्नति दिलवाने वाला रहेगा, इसलिए आप संतान के स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहें, क्योंकि आपके संतान का हल्का सा स्वास्थ्य खराब हो सकता है, जिनकी वजह से आपको थोड़ी सी मन में बेचैनी हो सकती है। परंतु ईश्वर पर भरोसा रखें, राधा रानी आपकी समस्त समस्याओं का समाधान कर देगी। और आप कामकाजों को करने के लिए सूचीबद्ध कार्य करने की कोशिश करें। आप जो भी कार्य करना चाहते हैं आप सूची बनाकर रख लें। सेहत को लेकर सावधान रहें। अगर आपका सेहत थोड़ा सा भी खराब दिख रहा है तो आप उसे नज़रअंदाज बिल्कुल ना करें। आप इस समय जो भी कार्य करें बेहतरीन तरीकों से करने की अवश्य कोशिश करें। कार्यक्षेत्र को लेकर लिए गए आपके सभी फैसले सफल होने वाले हैं। जो लोग इस समय नौकरी व्यवसाय को करने को लेकर बड़ी उम्मीदें लगा रहे हैं, बड़ा उम्मीदें जता रहे हैं, उन लोगों को भी इस समय काफ़ी अच्छा खुशखबरी की प्राप्ति होगी। कार्यक्षेत्र में भी आपके सभी सपने साकार होने वाले हैं। मित्रों, संतान से जुड़ी आपको बड़ी खुशखबरी किसी भी व्यवसाय को लेकर मिल सकता है। आज के दिन साझेदारी में व्यवसाय कर रहे लोगों के लिए इस समय थोड़ा सा कमजोर वातावरण रह सकता है। आप उम्मीद से ज़्यादा भरोसा किसी पर ना करें।
पारिवारिक रिश्ते मजबूत होंगे और गृहस्थ जीवन में चल रही समस्याओं से आपको छुटकारा मिलेगा। आपके जरूरी कार्य सावधानी से पूरे होंगे। आपका आत्मविश्वास बढ़ने से आपके मन में प्रसन्नता बनी रहेगी। सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे लोगों को आज कोई खुशखबरी सुनने को मिल सकती है। आपका रिजल्ट आ सकता है या आपके बिगड़े हुए कार्य बन सकते हैं। जो विद्यार्थी विदेश जाकर शिक्षा ग्रहण करने की सोच रहे हैं, उन्हें भी आज कोई बड़ा ऑफर मिल सकता है, जिनकी वजह से आपका विदेश जाने का सपना, नौकरी पाने का सपना पूरा हो सकता है। आज के दिन आपके द्वारा किया गया मेहनत आपके भविष्य में आपको सफलता दिलवाने वाला होगा। आप कार्यक्षेत्र में कामों को पूरा करने पूरी मेहनत और ईमानदारी से कर सकोगे, तभी आप तरक्की कर सकोगे। इसलिए कार्यों के प्रति आप सजग रहें, सावधान रहें, किसी के साथ भी आप कोई छल कपट करने की बिल्कुल कोशिश ना करें। आप अपनी कुछ पुरानी गलतियों से सबक सीख सकते हैं और कुछ विरोधियों पर आप हावी हो सकते हैं, या अगर आप पिछली गलतियों से सबक ना सीखोगे तो आपके जो विरोधी हैं वही आप पर हावी हो सकते हैं। राजनीतिक क्षेत्रों से कार्यरत लोगों को बड़े पद पाकर प्रसन्नता की प्राप्ति होंगी, प्रसन्न रहेंगे। मित्रों, आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी, राधे राधे अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां बिंदुवासिनी।